के वार्ड नंबर पाँच में, जहां करोड़ों की लागत से ये टंकी बनी हुई है। देख सकते हैं टंकी बनने के बाद भी ताला लगा हुआ है। यहाँ यहाँ किवाड़ लगा हुआ था, किवाड़ निकाल लिया गया है, दरवाज़ा निकाल गया है। ये करोड़ों की लागत से पानी टंकी यहाँ ध्वस्त हो गया है। आइए जानते हैं यहाँ के हमारे के नागरिक हैं, क्या कहना है, करोड़ों की लागत से ये पानी टंकी बना है, इस पर क्या?
ये लोक स्वास्थ्य अभियंत्रण विभाग द्वारा 2008 में नगर परिषद के लोगों को, उस वक्त नगर पंचायत था, शुद्ध पेयजल मुहैया कराने के उद्देश्य से एक परियोजना थी उनकी, उसमें ये टंकी का निर्माण कार्य स्टार्ट हुआ और 2010 में ये निर्माण कार्य पूरा हुआ। इसमें मोटर लगा हुआ है, इसके लिए ऑपरेटर नियुक्त था। पहले ये चलता भी था लेकिन पानी की सप्लाई नहीं होती थी, इसमें से लीकेज होता था, सारा पानी गिरता रहता था। आज तक 11 साल हो गया, लेकिन एक बूंद शुद्ध जल इस नगर के लोगों से, लोगों को इस पानी टंकी से, इस जल मीनार से नहीं, नहीं मिला है। और यहाँ आप कचरा देख ही रहे हैं क्या स्थिति है, इसको कचरा फेंकने का, डंप करने का जगह बना दिया गया है। और सबसे आश्चर्य की बात यह है कि जिस जगह पर हम लोग खड़े हैं, यहाँ से मात्र 200 मीटर की दूरी पर नगर पंचायत का कार्यालय है, जो वर्तमान में नगर परिषद हो गया है नई अधिसूचना के साथ। वहाँ सारे उसके अधिकारी बैठते हैं, पदाधिकारी बैठते हैं, वार्ड पार्षद बैठते हैं, नगर पंचायत अध्यक्षा, उपाध्यक्ष सभी बैठते हैं। और मात्र 200 मीटर की दूरी पर यहाँ से अनुमंडल पदाधिकारी का आवास है। लेकिन ये इतने, इतना बड़ा जल मीनार ये सफ़ेद हाथी हो गया है और किसी को इसकी सुध नहीं है। आम जनता को एक बूंद शुद्ध जल नहीं नसीब हो रहा है।
अच्छा, ये बताइए, करोड़ों के लागत से ये जलमीनार बना हुआ है, इसका आखिर जिम्मेवार कौन है?
इसके जिम्मेवार मान लीजिए वो विभाग भी है जो नहीं देखता है कि क्या स्थिति है। यहाँ नगर पंचायत या जो नगर परिषद है वर्तमान में, उसको भी देखना चाहिए कि इतने, इतना ये, ये मतलब समय से पूर्व इसकी योजना का निर्धारण हुआ और इसके आधार पर तो सारे घरों में शुद्ध पानी इसके थ्रू ही जाना चाहिए। जो भूमिगत जल का शोधन हम लोग कर रहे हैं ज़्यादा, वो बंद हो जाता, भूमिगत जल भी स्टोर रहता और इसके द्वारा शुद्ध जल सबके पास जाता, किसी को आरओ की आवश्यकता नहीं पड़ती और सभी लोग स्वस्थ रहते। जैसा कि आप जानते हैं पानी से कितनी बीमारियां होती हैं, खासकर इस बरसात में आप समझ सकते हैं। तो आम जनता के लिए ये फ़ायदे का चीज़ था, लेकिन इस पर किसी ना प्रशासनिक लोगों की जवाबदेही है और ना जनप्रतिनिधि को कोई इससे लेना देना है।
और देखा जा रहा है यहाँ कचरा का अंबार लगा हुआ है, इससे काफ़ी बीमारियाँ हो सकती हैं, इस पर क्या कहेंगे?
जी जी, अब सोचिए ना, जहाँ से शुद्ध जल मिलना चाहिए, जहाँ से शुद्ध जल मिलने की बात थी, वहाँ कचरे का अंबार, उसको डंपिंग यार्ड बना दिया गया। आप देखिए यहाँ डंप किया जाता है, ऐसा नहीं है कि लोग कचरा फेंकते हैं, इसमें नगर का कचरा डंप किया जा रहा है। आसपास भी आप स्थिति देख सकते हैं कितनी गंदगी है, यहाँ के लोग कितने मुश्किल से रहते हैं यहाँ पर, इस बात की आप परिकल्पना कर सकते हैं।
प्रशासन अभी भी चुप बैठी है,
बिल्कुल सोया हुआ है, कोई मतलब नहीं है। आपको मैंने बता दिया ना, 200 मीटर की दूरी पर आवास भी है और ये कार्यालय भी है और किसी को कोई सुध नहीं है।
चलिए, इनका कहना है कि 200 मीटर पे ही एसडीओ का आवास है, लेकिन अभी तक इस पर कोई पहल नहीं किया गया, ना कुछ किया गया। मंजेश।